चिन संगहश मोच्वा के अध्याक्ष और पूर राजिमंत्री रगुनाद संगनेगी ने उट्रकहंट सरकापर बड़ा हमला बोला है। उन्होंने कहा कि इन्वेस्टर समिट में हुआ निवेश जूट का पुलिंता है। सरकार ने दावा किया था कि 673 कंपनियों से MOU हुआ है और 125 करोड का निवेश हुआ है लेकिन अभी तक फाइले हवा में ही तैर रही है। रगुनाद संगनेगी ने प्रदेश सरकार पर गंभी रारोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि अक्टूबर 2018 में इन्वेस्टर समिट के नाम पर करोडों रुपया पानी की तरह बहाए गया और जूटी वावाही लूटने का काम राज्य सरकार ने किया है। इस तरह रगुनाद सिंग नेगी सरकार पर हमला बोलते हुए नजर आए इन्वेस्टर समिट पर सवाल उठाए। इन्वेस्टर समिट जूट का पुलंदा है। इस तरह उन्होंने इन्वेस्टर समिट पर ये आरोप लगाए हैं। पूर्राज मंत्री ने के निस सरकार पर ये बड़ा हमला बोला है। इन्वेस्टर समिट जिस थार पर ये बोला है।